जय हिंद बच्चों, Major Kalshi Classes के इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है बेटा। आप इस बात का ध्यान रखना बेटा, आज हम लोग आपके लिए लेके आए हैं AgniVeer, Navy, Army, साथ ही साथ Airforce का मॉडल पेपर जो आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। आपको बता दें बेटा, दुनिया का एकलौता ऐसा चैनल है, भारत का एकलौता ऐसा चैनल है जो आपके लिए इस टाइप का मॉडल पेपर लेके आया है। आप किसी भी इंस्टीट्यूट से किसी भी तरह से आप पढ़ाई कर रहे हो, लेकिन हमारे संस्थान का मॉडल पेपर देखना मत भूलिएगा, क्योंकि इसकी खासियत है बेटा, इसको हमारी टीम ने पूरे अच्छी तरह से रिसर्च करके क्वेश्चन पेपर लाई है, जिसका प्रत्येक क्वेश्चन, प्रत्येक कॉन्सेप्ट आपके इस अपकमिंग एग्जाम में बेटा हंड्रेड परसेंट सफलता दिलाएगा। इसलिए आप लगातार मेरे साथ बने रहिए और मेरे इस पूरे मॉडल पेपर को देखिएगा। साथ ही साथ कमेंट बॉक्स में जाकर के अपने कमेंट को भी दीजिएगा, जिसको हमारी टीम पर्सनल आपको रिस्पांस करके बेटा आंसर देगी।
चलिए सभी साथियों को जय हिंद। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हम आपके लिए लेकर के आए हैं रागा का मॉडल पेपर, लगातार आपके साथ ही चल रहा है, ठीक है। और यहाँ पर गाइज आपका जो मॉडल पेपर होगा, चाहे वो आपका आर्मी जीडी का होता है, चाहे वो आपका ए एफ एन का मॉडल पेपर रहेगा, चाहे वो आपका अदर एग्जाम्स का मॉडल पेपर होगा, लगातार हम आपको अपडेट करते रहते हैं आपके मॉडल पेपर से। इसी कड़ी में आज हम लोग के लिए आपके लिए लेकर के आए हैं ए एफ एन का मॉडल पेपर, जो कि आप आर्मी अग्निवीर के नाम से आ रहा है, ठीक है। तो वहां पर आज हम लोग मॉडल पेपर शूट करेंगे।
आ, प्यारे बच्चों जय हिंद। मैं रवि कुमार और जीके के क्वेश्चन आपके अग्निवीर वाले मॉडल पेपर में आपको देखने को मिल रहे हैं। बच्चों मैं एक बात कहूँगा कि MKC का जो मॉडल पेपर अब तक जो पुराने मॉडल पेपर रहे हैं उनका एक अपना रिकॉर्ड रहा है और उसी आधार पे बच्चों हम लोग जो रिसर्च करके और मॉडल पेपर लगातार बेहतरीन से बेहतरीन मॉडल पेपर दे रहे हैं, शायद वो आपके लिए इसी उम्मीद के साथ हम लोगों ने एक मॉडल पेपर फिर दिया है। तो उम्मीद है कि आप एक अच्छा परफॉर्म करेंगे और इसमें आया हुआ स्कोर कमेंट बॉक्स में ज़रूर आप बताएं, क्योंकि वो आपको डिसाइड करेंगे कि आप कहाँ पे हैं। तो ढेर सारी आपको शुभकामनाएं आपके एग्जाम के लिए बच्चों, और मॉडल पेपर शुरू से लेके अंत तक जरूर आप देखें और एक एक क्वेश्चन का इसमें एनालिसिस करें, ठीक। यही हमारी शुभकामनाएं इसी के साथ है आपके साथ, और ज़रूर अच्छा आप करेंगे। I hope कि अच्छा ही होगा, ठीक। Thank you.
जय हिंद बच्चों, मैं Vijay Maurya, faculty of maths, Major Kalshi Classes private limited, आपके लिए लेके आया हूं अर्थमेटिक का मॉडल पेपर, जिसका AgniVeer, Army, Navy, Airforce exam में बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल होता है, जिसका प्रत्येक कॉन्सेप्ट, प्रत्येक क्वेश्चन आपके एग्जाम में हंड्रेड परसेंट आपको सफलता दिलाएगा। इसलिए इस वीडियो को आप अंत तक देखते रहिएगा और अपने क्वेश्चन को भी सही करते रहिएगा। साथ ही साथ हमें कमेंट करके आप बताएंगे भी कि आपके कितने क्वेश्चन सही होते हैं। आइए हम आपको पहला क्वेश्चन दिखाते हैं। आपका पहला क्वेश्चन है, पांच अंकों वाली वह लघुत्तम संख्या बताइए जो बारह, अठारह और इक्कीस से विभाज्य होती है। अब आप जरा सोचिए, पहला काम आपका क्या होता है बेटा, ऐसे क्वेश्चन को जब आपको करना होगा, इसके लिए आप क्या करते हैं, पहला स्टेप आपका होता है कि बारह पन और अट्ठारह इक्कीस का आप लेते हैं एलसीएम। क्या ले लेते हैं बेटा, एलसीएम लेते हैं किसका, बारह अट्ठारह और इक्कीस का ले लेते हैं। बारह अट्ठारह और इक्कीस का एलसीएम लेंगे। इसके बाद आपको एक चीज़ पता होनी चाहिए बेटा कि पांच अंकों की जो न्यूनतम संख्या होती है वो क्या होती है, वो होती है बेटा टेन थाउजेंड। क्या होती है, टेन थाउजेंड होती। इसके बाद क्या करते हैं आप, इसका एलसीएम लेते हैं। जब आप बारह अट्ठारह और इक्कीस का जब आप एलसीएम लेते हो बेटा, देखो क्या करते हैं आप, बेसिक तरीके से आप करते हैं। ये टू हुआ बेटा, ये सिक्स नाइन हुआ और ये ट्वेंटी वन हो गया, ठीक है। फिर आप क्या करते हैं बेटा, ये टू किया आपने, ये थ्री हो गया, ये आपका ये नाइन ही हो गया बेटा, ये आपका ट्वेंटी वन हो गया। फिर अगला स्टेप क्या करते हैं बेटा, आप थ्री से लेते हैं, थ्री वन जा हो गया, थ्री थ्री जा हो गया बेटा, थ्री सेवन जा हो गया। अब आप इसी को आप डायरेक्टली क्या करते हैं बेटा, एलसीएम के लिए इसको मल्टीप्लाई करते हैं। मल्टीप्लाई करने का मतलब हो गया two into two into three into three into आपका सेवन हो गया, ठीक है बेटा। यहाँ से देखिए ये आपका फोर थ्री जा ट्वेल्व हो गया, ये क्या हो गया बेटा, ट्वेल्व थ्री जा thirty six, thirty six into आप सेवन करते हैं, क्या हो गया बेटा, सात छः बयालीस, टू हो गया बेटा, फोर हो गया, सात त्रिक इक्कीस, इक्कीस और चार कितना हो गया बेटा, पच्चीस, यानी टू फिफ्टी टू हो जाता है। और टू फिफ्टी टू से क्या करते हैं आप, इस टेन थाउजेंड को बेटा डिवाइड करते हैं, यानी टू फिफ्टी टू से टेन थाउजेंड को जब आप डिवाइड करेंगे, डिवाइड किससे करेंगे बेटा, टू फिफ्टी टू से, तो यहाँ आपका कितना हो जाएगा बेटा। इसके बाद क्या करते हैं बेटा, देखो टू फिफ्टी टू से इसको हम डिवाइड करते हैं, टू फिफ्टी टू से इसको डिवाइड करेंगे तो देखो यहाँ क्या आ जाएगा बेटा, यहाँ अगर आप लेते हैं थ्री ले लेंगे बेटा, थ्री ले लेंगे तो क्या हो जाएगा, थ्री टू जा सिक्स हो गया, थ्री टू जा ये सिक्स हो जाएगा, और फाइव थ्री जा फिफ्टीन वन हो जाएगा, थ्री टू जा सिक्स प्लस वन क्या हो गया, सेवन हो गया। माइनस करते हैं बेटा यहाँ से, ये आपका फोर हो गया, नाइन माइनस फाइव ये आपका क्या हो गया, फोर हो गया। यहाँ से कितना हो जाएगा बेटा, यहाँ से हो जाएगा आपका टू, कितना हो गया टू। यहाँ से आप जीरो ले जाते हैं बेटा, इसको हम नाइन जा ले जाते हैं, नाइन जा ले जाएंगे बेटा, नाइन टू जा कितना हो गया, एट्टीन हो गया, वन कैरी हो गया, नाइन फाइव जा forty five plus one forty six हो गया बेटा, आपका फोर हो गया, और नाइन टू जा एट्टीन, एट्टीन प्लस फोर कितना हो गया बेटा, ट्वेंटी टू हो गया। इसको आप माइनस करते हैं, माइनस करने का मतलब बेटा ये हो गया आपका टू, कितना हो गया बेटा, ये हो गया टू आपका। और यहाँ से हम बात करते हैं फोर, ये आपका हो गया बेटा थ्री, थर्टीन में से आपका सिक्स हो गया, सेवन हो गया, ठीक है। और फिर यहाँ से बात करते हैं बेटा आपका वन हो गया, कितना हो गया, वन सेवेंटी टू हो गया। अब वन सेवेंटी टू हो गया। अब इस बेस पे अगर हम बात करते हैं, इसमें से बेटा आपको लीस्ट नंबर की ज़रूरत होती है, तो आप क्या करते हैं, इसके लिए कॉन्सेप्ट होता है बेटा टेन थाउजेंड से बेटा आप क्या करेंगे, टेन थाउजेंड प्लस करेंगे, जिससे डिवाइड करते हैं बेटा उसमें से इस रिमाइंडर को आप क्या करते हैं, माइनस कर देते हैं। और रिमाइंडर को जब माइनस कर देंगे बेटा तो कितना हो जाएगा, ये आपका हो गया टेन थाउजेंड प्लस, यहाँ देखो बेटा ये टू हो गया, ये कितना हो गया पंद्रह में सात में एट हो गया, और ये क्या हो गया जीरो, यानी क्या हो गया वन टेन थाउजेंड एट्टी आपका ऑप्शन वन राइट होता है। क्लियर हो गया। आइए अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, आपका सेकंड क्वेश्चन आपके सामने। इसमें से आपको बेटा बतानी है कौन बड़ी संख्या है। बड़ी संख्या आपको बताने के लिए देखिए बेटा, इसका जब स्क्वायर रूट आप निकालेंगे तो जीरो पॉइंट थ्री आप लिखेंगे, इसका स्क्वायर रूट जब आप निकालेंगे बेटा तो जीरो पॉइंट फोर लिखेंगे, ठीक है। और क्यूब रूट है बेटा, इसका जब आपका ये जीरो पॉइंट फाइव ऑलरेडी है ही है, और थ्री बाई फाइव को जब आप लिखेंगे जीरो पॉइंट सिक्स हो जाता है। इसमें से आपसे पूछी बेटा लार्जेस्ट नंबर पूछी है, ग्रेटेस्ट नंबर जब आपसे पूछी गई है तो ग्रेटेस्ट नंबर क्या होता है बेटा, जीरो पॉइंट सिक्स हो गया। जीरो पॉइंट सिक्स का मतलब है थ्री बाई फाइव, ये आपका ऑप्शन डी राइट होता है। अगले क्वेश्चन की तरफ अगर मैं चलता हूँ, क्वेश्चन नंबर थ्री की बात करता हूँ तो यहाँ जरा देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री बेटा बहुत ही सिंपल, बहुत ही आसान और लेकिन बेटा ट्रिकी बेस क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में जरा आप देखिए कि यहाँ से आपको बेटा दिया है का मान फिफ्टी इंटू टेन की पावर के है, तो के का मान आपसे पूछ रहा है। अगर इस केस में बात करते हैं बेटा, देखो अगर इस फार्मूले की बात करते हैं पहले, यहाँ पर देखो टू फिफ्टी पावर थ्री बेटा, टू फोर्टी सेवन की पावर थ्री, यहाँ पर ट्वेंटी फाइव पॉइंट थ्री है, ट्वेंटी फाइव पॉइंट थ्री है। इसको बेटा अगर हम डेसिमल यानी फ्रैक्शन के फॉर्म में लिखेंगे तो इसको हम two fifty three by hundred, इसको भी two fifty three by hundred कर लेंगे। यानी यहाँ से अगर हम डेसिमल रिमूव कर देंगे तो ये क्या हो जाएगा, हंड्रेड हो जाएगा। और यहाँ भी अगर बेटा हम डेसिमल रिमूव करेंगे तो इसका अपान क्या हो जाएगा, हंड्रेड हो जाएगा। और इस हंड्रेड, इस डेसिमल को जब आप रिमूव करोगे तो अपान हंड्रेड हो जाएगा। लेकिन साथ ही साथ ये जो टर्म है बेटा, इस टर्म की वैल्यू है two forty seven, two forty seven into कितना बेटा, टू फिफ्टी थ्री है, टू फिफ्टी थ्री हो गया। अब पूरे कैलकुलेशन की अगर मैं बात करता हूँ बेटा तो देखो A cube plus B cube का कॉन्सेप्ट बन जाता है। ए क्यूब क्या बन गया बेटा, A cube plus B cube का कॉन्सेप्ट बन जाता है, जिसको आप जानते हैं ए प्लस बी आप लिखते हैं, और साथ ही बेटा A square minus A B plus B square होता है। और डिनोमिनेटर वाले पोर्शन में जिसको आप देख रहे हैं ये क्या बन जाएगा बेटा, यहाँ से वन बाई हंड्रेड आपका कॉमन हो जा रहा है, साथ में रिमेनिंग वही टर्म आपके बनते हैं, क्या बनते हैं, A square minus A B plus B square बन जाता है, जो बेटा डायरेक्टली कैंसिल हो गया। और आपको रिमेनिंग क्या बचता है बेटा, हंड्रेड इंटू ए प्लस बी बच जाएगा, जिसमें हंड्रेड हो गया इंटू ए प्लस बी की बात करते बेटा तो टू फिफ्टी थ्री और टू फोर्टी सेवन को जब हम ऐड करते हैं तो हो जाता है फाइव हंड्रेड। कितना हो जाता है, फाइव हंड्रेड हो जाता है। और इसको जब हम लिखना चाहते हैं बेटा इस नोटेशन में फिफ्टी इंटू टेन की पावर के के फॉर्म में तो हो जाएगा फिफ्टी इंटू टेन की पावर थ्री हो जाएगा। जो फिफ्टी इंटू टेन की पावर के से जब कंपेयर करेंगे तो के की वैल्यू हो जाएगी थ्री। के की वैल्यू क्या हो गई बेटा, थ्री हो गई। तो नेचुरल सी बात है बेटा, ये आपकी ए बी सी तीन संख्याएं हो गई। इस संख्या को अगर आपने हंड्रेड मान लिया तो इसका ट्वेंटी परसेंट बेटा ये ट्वेंटी हो गया और इसका फिफ्टी परसेंट क्या हो गया, ये फिफ्टी हो गया। आपसे पूछा क्या गया, पूछा गया बेटा कि ये ट्वेंटी जो है फिफ्टी का कितना परसेंट है, ट्वेंटी जो है फिफ्टी का कितना परसेंट है, यही आप परसेंट में निकाल देते हैं, यही आपका आंसर हो जाएगा, जो इक्वल टू क्या हो जाएगा, फोर्टी परसेंट हो जाएगा। इस पेज पे आपका ऑप्शन डी राइट होता है। अगले क्वेश्चन की अगर आप बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है। क्वेश्चन है बेटा, दो संख्याओं का अनुपात है टू इज टू थ्री दिया है, उनका लासा दिया बेटा। जो संख्याओं का रेशियो बेटा वो टू इज टू थ्री है, तो आप जानते हैं कि इसको अगर आप लिखेंगे टू एक्स लिख सकते हैं, इसको लिखेंगे तो थ्री एक्स लिख देंगे बेटा। और इन दोनों का अगर इन दोनों संख्याओं का अगर आप एलसीएम लिख लेंगे तो ये सिक्स एक्स हो जाएगा, जिसकी वैल्यू दी गई है बेटा फिफ्टी फोर दी गई है। यहाँ से एक्स वैल्यू क्या बेटा हो जाएगी नाइन, एक्स वैल्यू क्या हो गई नाइन हो गई। तो आपसे क्वेश्चन पूछा है दोनों संख्याओं का योग बताइए। तो दोनों संख्याएं जब आप जोड़ते हैं बेटा two x plus three x कितना हो गया, फाइव एक्स हो गया, और एक्स की वैल्यू नाइन रखेंगे तो दैट इज फोर्टी फाइव हो जाएगा। ऑप्शन सी आपका राइट होगा। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने क्वेश्चन नंबर फाइव है। <clears throat> क्वेश्चन नंबर फाइव में अगर आप बात करते हैं, जरा देखें क्या लिखा है बेटा। ए ने एक साइकिल ट्वेंटी परसेंट लाभ पर बी को बेच देता है तथा बी इस साइकिल को ट्वेंटी फाइव परसेंट लाभ पर सी को बेच देता है, और सी अगर दो सौ पच्चीस रुपये का भुगतान करता है तो साइकिल ए का लागत मूल्य क्या है, यही आपको बताना है। तो देखो बेटा, एक ए हो गया, ये बी हो गए, ये सी महोदय हो गए। ए ने बी को दिया है प्लस ट्वेंटी फाइव परसेंट प्रॉफिट पर दिया है बेटा, और बी ने सी को दिया है बेटा ट्वेंटी फाइव परसेंट दिया है, जब सी टू, जबकि सी बेटा टोटल टू ट्वेंटी फाइव रुपये देता है। अब ट्वेंटी परसेंट का मतलब आप जानते हो बेटा कि वन बाई फोर होता है, फ्रैक्शन में आप लिखेंगे। ट्वेंटी फाइव परसेंट की बात करते हैं तो वन बाई फाइव आप लिख देंगे, यही होता है। अगर इसका एक टोटल था बेटा, एक रुपये इसकी पूंजी थी यानी कॉस्ट थी, तो बी को दिया कितने में होगा बेटा, one plus one by four करेंगे तो यानी फाइव बाई फोर आपको आ गया। अब बी का फाइव बाई फोर हो गया और इस फाइव बाई फोर का बेटा वन बाई फाइव की बात कर रहा, तो यानी फाइव बाई फोर हो गया बेटा, इसके बी का सीपी हो गया। और प्रॉफिट जो आया वो कितना आया, फाइव बाई फोर का बेटा वन बाई फाइव आ गया। ये आपका कैंसिल हो गया, क्या हो गया, आपका फाइव बाई फोर आपका बी का हो गया सीपी। यहाँ पर बी की वैल्यू कितनी आ गई, फाइव बाई फोर आ गई। बी की वैल्यू जब फाइव बाई फोर हो गई तो इस बी की वैल्यू में अगर आप देखते हैं अब सी को क्या कर, बी क्या, बी क्या करता है, ट्वेंटी फाइव परसेंट पर सी को प्रॉफिट पर देता है। सी को किसको देता है, सी को देता है ट्वेंटी फाइव परसेंट पर। इसका मतलब क्या हुआ कि जब ये फाइव बाई फोर इसके लिए था, किसके लिए, आपका बी का हो गया, बी का सीपी हो गया फाइव बाई फोर। इसके बाद आपकी बात आती है सीपी, सीपी किसके लिए है, सीपी लिए है बेटा इसका प्रॉफिट जब आप निकालेंगे तो इस फाइव बाई फोर का फाइव बाई फोर इंटू बेटा हम करेंगे कितना, वन बाई फाइव करेंगे, तो ये कितना हो गया आपका सिक्स बाई फोर हो गया। कितना हो गया बेटा, सिक्स बाई फोर हो गया। अब सिक्स बाई फोर की कास्टिंग कितनी आती है बेटा, छः सौ पच्चीस आती है। अगर सिक्स बाई फोर की कास्टिंग टोटल छः दो सौ पच्चीस आती है तो एक की कास्टिंग आपको निकालना है बेटा दो सौ पच्चीस गुणे चार बटा छः आप कर लेंगे, ठीक है बेटा। तो ये क्या हो गया, ये आपका दो तिहाई छः हो गया बेटा, दो दूनी चार हो गया, इसको तीन से कैंसिल कर तीन सत्ते इक्कीस हो गया, तीन पच्चीस पंद्रह हो गया, सात पच पचहत्तर दूनी बेटा डेढ़ सौ हो गया, डेढ़ सौ हो गया, यानी वन फिफ्टी आपका एक यूनिट, यानी जिसकी सीपी आपको मिलेगी एक सौ पचास रुपये। यानी चलते हैं हम अगले क्वेश्चन की तरफ। आपका अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर क्या है बेटा, सेवन। क्वेश्चन नंबर सेवन की अगर आप बात करते हैं तो ट्वेंटी सेंटीमीटर भुजा वाले एक वर्ग के अंदर, जरा देखो बेटा ये आपका वर्ग है, इस वर्ग के अंदर क्या कह रहे हैं, खींचे जा सकने वाले बड़े से बड़े वृत्त का, यानी बड़े से बड़े सर्किल की जब आप बात करेंगे तो ये सर्किल बेटा इसको ऐसे टच करेगा, यानी सर्किल का जो डायामीटर होगा, जिसकी रेडियस में अगर लिखें तो आप टू आर लिखते हैं, जिसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, वही हो जाएगी किसकी, ट्वेंटी वन सेंटीमीटर की, यानी जो उस स्क्वायर की साइड होगी ट्वेंटी वन सेंटीमीटर। आर की वैल्यू आपने लिख दिया twenty one by two centimetre, ये हो गया, ठीक है। अब आपसे पूछा क्या गया, आपसे पूछा गया बड़े सर्किल की एरिया। अब एरिया इक्वल टू आप क्या लिखते हैं, एरिया इक्वल टू आप लिखते हैं पाई आर स्क्वायर लिखते हो बेटा। पाई की वैल्यू हो गई ट्वेंटी टू बाई सेवन हो गई, आर की वैल्यू आपने लिखा ट्वेंटी वन बाई टू हो गया, ट्वेंटी वन बाई टू हो गया यहाँ से बेटा, ठीक है। इससे आपने कैंसिल किया तो ये अलेवन हो गया, इसको आपने कैंसिल किया बेटा ये थ्री हो गया, ठीक है। अब क्या मिलता है, sixty one into three that twenty one into three sixty three, यानी आपको मिल जाता है बेटा sixty three into eleven into one by two मिल जाता है, ठीक है बेटा। तो यही आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन हो जाएगा। क्लियर। हम चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन पे बेटा। आपका अगला क्वेश्चन है सेवन सेंटीमीटर त्रिज्या और नाइन सेंटीमीटर ऊंचाई वाले एक बेलनाकार वस्तु को, ये आपका बेलनाकार वस्तु है बेटा, ठीक है, जिसकी रेडियस आपको दी गई है सेवन सेंटीमीटर, हाइट आपको दी गई है नाइन सेंटीमीटर। इसको मेल्ट करके बेटा पिघला करके एक शंकु का निर्माण किया जाता है, जिसकी त्रिज्या क्या बेटा वही होती है। त्रिज्या वही होने का मतलब जो बेलन का था, बेलन की त्रिज्या बेटा यही आपका क्या है सेवन सेंटीमीटर ये भी है। तो आपसे पूछा गया है कि उसकी ऊंचाई कितनी होगी, यानी यही इसने जो नया आपका बेटा कोन क्रिएट हुआ है उसकी हाइट आपसे पूछी गई। इस केस में आप जानते हैं कि वॉल्यूम सेम होना चाहिए, वॉल्यूम सेम होने के लिए आप क्या करेंगे, इसका तो पाई आर स्क्वायर एच आप लिखते हैं, पाई हो गया, आर की वैल्यू ये हो गई बेटा, एच की वैल्यू नाइन हो गई, ठीक है, इक्वल टू इसका वॉल्यूम लिखते हैं वन बाई थ्री लिखते हैं, आर बेटा आपका वही होगा और एच आपको फाइंड करना है। ये सेवन सेवन से बेटा इससे इससे कैंसिल हो गया, यहाँ पाई भी आपका पाई पाई से कैंसिल हो गया, तो ये एच की वैल्यू क्या हो गई बेटा ट्वेंटी सेवन सेंटीमीटर। ये आपका ऑप्शन सी राइट हो जाता है। इसी के साथ बेटा आपका अर्थमेटिक के क्वेश्चन फिनिश होता है। अब आते हैं सर अगला क्वेश्चन रीजनिंग का लेकर के। जय हिंद।
चलिए गाइस, सभी साथियों को जय हिंद। आज के पेपर, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे गाइस आपके अग्निवीर के एग्जाम के बारे में, जहां पे हम लोग आपके लिए लेकर के आए हैं एयरफोर्स मॉक टेस्ट का रीजनिंग का पेपर, ठीक है। अगर मैं रागा सेक्शन की बातें करता हूँ गाइस, एग्जाम में आपके बारह क्वेश्चन आते हैं, जहां पे बारह क्वेश्चन में से आपके लगभग सात से आठ क्वेश्चन जो आते हैं गाइस वर्बल के आते हैं, और उसके अलावा जो आपके अनदर जो चार क्वेश्चन होते हैं गाइस वो नॉन वर्बल के आते हैं, ठीक है। जहाँ पे हमने सारे क्वेश्चन का जो कंपाइलेशन किया वो बिल्कुल एग्जाम के अकॉर्डिंग आपके किया हुआ है, ठीक है। देखिए ध्यान से क्वेश्चन नंबर वन की बातें करते हैं, देखिए क्वेश्चन नंबर वन क्या लिखा हुआ है। क्वेश्चन नंबर वन आपको यहाँ पर देख रहे हो, पेपर कटिंग एंड फोल्डिंग से जुड़ा हुआ क्वेश्चन है गाइस। देखो ध्यान से यहाँ पर हो क्या रहा है गाइस, ये जो आपका पीस ऑफ पेपर है ना, हमें दिख रहा है ये पीस ऑफ पेपर यहाँ पर टर्न हुआ है, यानी कि हमारे पास फाइनली ये पीस ऑफ पेपर बन रहा है। एंड फाइनली ये वाला जो पीस ऑफ पेपर है गाइस वो कैसा बन रहा है, ये वाला टर्न दिया हुआ है, ठीक है। अगर मैं इस पीस ऑफ पेपर की बातें करता हूँ प्यारे दोस्त, आप कहोगे सर ये वाला जो पार्ट है ये मुझे ऐसा दिख रहा है, यहाँ पर दो पार्ट क्या हो गए, ऐसे कट हो गए, ठीक है। तो अगर मैं गाइस इस पार्ट को ऊपर की ओर ओपन करूंगा ना, तो आप कहोगे सर ये पार्ट जो ऊपर की ओर ओपन होगा दो पार्ट और कट दिखेंगे गाइस यहाँ पर, ठीक है। यानी कि जो हमारा ऑप्शन होना चाहिए पहले दोस्तों वो हमारे पास स्टार्टिंग में दो कट वाले पार्ट दिखने चाहिए। देखो ध्यान से, यहाँ पर आपको दो कट वाले पार्ट दिखते हैं गाइस, ये दो कट वाले पार्ट यहाँ पे आपको दिखते हैं, यानी कि ये दो ऑप्शन तो कट गए गाइस आपके, ठीक है। आगे की अगर मैं बातें करता हूँ गाइस, जरा ध्यान से देखो आगे, आगे आप देखोगे ना यहाँ पर ये जो कट वाले पार्ट हैं गाइस, देखो ध्यान से ये वाला जो पार्ट है वो यहाँ पे स्टैब्लिश कर रहा है, ठीक है। अब ये वाला जो कट वाला पार्ट है ना प्यारे दोस्तों, ये वाला पार्ट, ये वाला पार्ट वापस से ओपन होगा तो इस साइड आएगा, तो गाइस ये जो पार्ट रहेगा ये कुछ ऐसा मार्क यहाँ पर छोड़ जाएगा, ठीक है। तो फाइनली अगर मैं इस वाले मार्क की बात करता हूँ गाइस, देखो ध्यान से ये वाला पार्ट आपको यहाँ मिलेगा, ठीक है। And that's why the right answer of this question is option number C, ठीक है। एग्जाम में guys paper cutting and folding का एक क्वेश्चन आपको बिल्कुल श्योर मिलेगा, ठीक है। चलिए आगे की बातें करते हैं, आगे दूसरे क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर टू की बातें करते हैं गाइस। क्वेश्चन नंबर टू जो आपको हमें दिख रहा है यहाँ पर, क्वेश्चन नंबर टू आपका नंबर सीरीज का टाइप है, ठीक है। नंबर सीरीज में देखिए ध्यान से बनता क्या है। अगर मैं यहाँ के क्वेश्चन की बात करता हूँ गाइस, fifteen, thirty one, sixty four, one thirty one के बाद आगे सीरीज क्या बनेगी, नंबर देखते ही हमारे माइंड में जो चीज़ें स्ट्राइक करती हैं गाइस, ठीक है। आप देख रहे हो फिफ्टीन के बाद थर्टी वन दिया हुआ गाइस, फिफ्टीन के बाद थर्टी वन देने का मतलब क्या है, फिफ्टीन के बाद थर्टी वन देने का मतलब ये है गाइस कि यहाँ पर ये जो हमें नंबर दिख रहा है ना, ये लगभग क्रॉस टू टाइप पर दिख रहा है, लगभग दो गुना, ठीक है। थर्टी वन के बाद सिक्सटी फोर लगभग दो गुना गाइस, सिक्सटी फोर के बाद वन थर्टी वन लगभग दो गुना। अब गाइज आपको चेक करना होगा यहाँ पर ये जो नंबर लिखा है ये प्लस वन बन रहा है, प्लस टू बन रहा है किस फॉर्मेट में, ठीक है, प्लस माइनस जो भी हो रहा है चेक कर लेते हैं। फिफ्टीन टू जा थर्टी होता है, थर्टी प्लस वन कितना होता है गाइज, thirty one, thirty one two जा सिक्सटी टू होता है, सिक्सटी टू प्लस टू कितना होगा, सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर टू या वन ट्वेंटी एट होता है guys, one twenty eight plus three कितना होगा, वन थर्टी वन। आगे अगर मैं बात करता हूँ guys, one thirty one cross two कितना होगा, तो सर आप कहोगे कितना होगा, one sixty two sixty two होगा। और two sixty two plus four अगर मैं करता हूँ गाइज तो आप कहोगे sir your right answer will be two sixty two plus four कितना आएगा, two sixty six, that will be your right option number A. चलिए आगे क्वेश्चन की मूव करते हैं, अगले क्वेश्चन की। क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए ध्यान से क्या लिखा हुआ है। क्वेश्चन नंबर थ्री अगर मैं बात करता हूँ गाइज, एनालॉगी से बिल्कुल आसान टाइप, देखिए ध्यान से एग्जाम में गाइज आपको एनालॉगी और क्लासिफिकेशन इस चैप्टर से बिल्कुल एक एक क्वेश्चन श्योर मिलेगा, ठीक है। एक क्वेश्चन कोडिंग डिकोडिंग बिल्कुल श्योर, ठीक है, डेड श्योर एकदम। उसके बाद अगर मैं बात करता हूँ एनालॉगी का ये जो क्वेश्चन है बिल्कुल श्योर आपको मिलने वाला है, ठीक है। ध्यान से देखिएगा, टाइप की मैं बात करता हूँ। आपको पता है गाइज यहाँ पर ये जो नंबर्स होते हैं ना, सभी लेटर्स के नंबर लिखने होते हैं। अगर मैं बी का नंबर दो लिखता हूँ गाइज, देखो ध्यान से सी का नंबर तीन होता है, प्लस वन दिख रहा है। सी का नंबर कितना होता है, थ्री होता है, आप प्लस वन कर दोगे फोर आएगा, यानी ऑप्शन में डी होना चाहिए स्टार्टिंग के, ठीक है। एक ऑप्शन तो कट गया। देखो ध्यान से आगे की बातें करते हैं। पी का नंबर कितना होता है गाइज, आपको सर पी का नंबर होता है सोलह, और सोलह के बाद देखो यहाँ पर जो दिया गया सत्रह दिया हुआ है, ठीक है। क्यू का नंबर सत्रह प्लस वन, एच का नंबर गाइज होता है एट, एट के बाद प्लस वन करेंगे नाइन आएगा, नाइन पे क्या होता है आई होता है। देखो ध्यान से एक ऑप्शन और कट गया, एक ऑप्शन और कट कर देते हैं। टी का नंबर प्यारे दोस्तों होता है बीस, यू का होता है इक्कीस, बीस के बाद इक्कीस आ गया, प्लस वन दिख रहा है। एन का नंबर गाइज होता है फोर्टीन, फोर्टीन के बाद अगर मैं प्लस वन करूंगा आपको सर फिफ्टीन आएगा, फिफ्टीन पे क्या होता है ओ होता है, and right answer will be option number B, D I O T, ठीक है। चलिए आगे मूव करते हैं गाइज अगले क्वेश्चन की, क्वेश्चन नंबर चार की ओर बातें करते हैं। क्वेश्चन नंबर चार देखिए क्या लिखा हुआ है। क्वेश्चन नंबर चार की बातें करते हैं गाइज काउंटिंग फिगर का, ठीक है। एग्जाम में थोड़ा सा कम ही टाइप आता है, बट हाँ आपके एग्जाम के लिए बिल्कुल मोस्ट इंपॉर्टेंट भी है, ठीक है। एग्जाम में कम आता है गाइज, लेकिन बार बार क्वेश्चन आपको प्रैक्टिस सेट में भी इस टाइप के टाइप के आपको बार बार मिल जाएंगे, ठीक है। जरा ध्यान देखिए, अगर मैं इस तरह की क्वेश्चन की बातें करता हूँ गाइज, जरा ध्यान देखिए, आप कहोगे सर जब भी ये फिगर बनता है, कभी भी गाइज अगर आपके सामने ये फिगर बनता है ना, तो आप कहते हो सर यहाँ पे एट ट्रायंगल बनते हैं। कितने बनते हैं, एट ट्रायंगल। ऑलरेडी हम लोगों ने काफी सारा डिस्कस भी किया इस टाइप पर। आगे देखो ध्यान से, आगे की अगर मैं बातें करता हूँ ना गाइज, आपको सर ये वाला जब भी पार्ट बनेगा तो यहाँ पर भी एट ट्रायंगल्स आएंगे, ठीक है। एंड गाइज दो बेसिक फिगर को कभी भी अगर आप ऐड करते हो तो you need to see that कितने नए फिगर बन रहे हैं, कितने नए ट्रायंगल फॉर्म हो रहे हैं। जरा देखो ध्यान से, एक ट्रायंगल आपका ये फॉर्म हो जाएगा और एक ट्रायंगल गाइज आपका ये फॉर्म हो जाएगा, ठीक है। Now you are seeing that आपके दो ट्रायंगल फॉर्म हो जाएंगे, एक तो ये एक तो ये, ठीक है। उसके बाद देखो कभी भी गाइज अगर फिगर आपका ये वाला पार्ट बन रहा है, ये वाला पार्ट बन रहा है, तो आप कहते हो यहाँ पे तीन ट्रायंगल बनते हैं। कितने ट्रायंगल बनते हैं, तीन ट्रायंगल, ठीक है। यहाँ पर भी गाइज आपके तीन ट्रायंगल बन जाएंगे। आपने कहोगे सर बिल्कुल यहाँ पर भी हमारे तीन ट्रायंगल बन जाएंगे। देखो ध्यान से अभी तक हमारे कितने ट्रायंगल आ चुके हैं गाइज, आठ ट्रायंगल, आठ आठ सोलह आ गया, सोलह एक सत्रह आ गया, सत्रह एक अट्ठारह ट्रायंगल, ठीक है। अट्ठारह ट्रायंगल हमें मिल चुका है। अट्ठारह के बाद तीन प्लस तीन करेंगे गाइज कितना आ जाएगा, छः ट्रायंगल, ठीक है। अब ध्यान देखो, अभी मैंने कहा गाइज कि दो बेसिक फिगर को अगर आप ऐड करते हो कितने नए ट्रायंगल बन रहे हैं, इस चीज़ों पे आपको ध्यान रखना होता है, ठीक है। तीन ट्रायंगल यहाँ पर है गाइज, जरा देखो ध्यान से, अगर मैं दोनों फिगर को ऐड करता हूँ आपको कहोगे सर ये नया ट्रायंगल फॉर्म होगा जो कि मुझे दिख रहा है। नीचे देखो गाइज कितना फॉर्म होगा, तो आप कहोगे सर ये वाला ट्रायंगल मुझे नया ट्रायंगल दिखता है, ठीक है। तो दो ट्रायंगल गाइज आपके यहाँ पे एक्स्ट्रा फॉर्म हो जाएंगे। In the same way you are also seeing that कि दो ट्रायंगल यहाँ पर भी आपके फॉर्म होने, देखो एक ट्रायंगल ये हो गया प्यारे दोस्तों और दूसरा ट्रायंगल ये हो गया, ठीक है। तो इट मीन जो टोटल फिगर आपके बनेगा यहाँ पर कितना बनेगा गाइस, एटीन प्लस सिक्स करेंगे आपको ट्वेंटी फोर आएगा, ट्वेंटी फोर प्लस टू और प्लस टू यहाँ पर यानी प्लस फोर और कर देंगे गाइज, तो ये right answer will be twenty eight triangle, that will be your right answer, ठीक है। ट्वेंटी फोर प्लस फोर कितना आएगा, twenty eight triangle, that will be your right answer. चलिए आगे अगले क्वेश्चन की बातें करते हैं guys. Question number five, question number five ध्यान से देखिए गाइस क्या है। क्वेश्चन नंबर फाइव आपका मिरर इमेज है, ठीक है। बार बार पूछे जाना वाला एग्जाम में आपका टाइप है गाइस, ठीक है, मिरर इमेज। देखिए ध्यान से पांच वाला क्वेश्चन देखा रहा है आपको। अगर मैं यहाँ की बातें करता हूँ गाइस, मिरर इमेज का ये क्वेश्चन बना करके रखा हुआ है, ठीक है। देखिए ध्यान से अगर मैं यहाँ की पार्ट की बात करता हूँ गाइस, देखो ध्यान से मिरर का ये जो क्वेश्चन दिया हुआ है ना, ये वाला जो क्वेश्चन दिया हुआ है, आपको गाइस ध्यान रखना होता है कि जब भी अगर मिरर के यहाँ पर ये लास्ट वाले पार्ट की ओर चार गोले बना दिया गया, लास्ट वाले पार्ट की ओर अगर चार गोले बना दिया ना, तो आपको सर जब भी हम इसका मिरर इमेज बनाएंगे तो स्टार्टिंग वाले पार्ट की ओर चार गोले होगा गाइस, स्टार्टिंग वाले पार्ट की ओर। देखो ध्यान से ये गोला लास्ट में इस साइड दे करके रखा है गाइस, आपको सर ये गोला हमारे स्टार्टिंग वाले पार्ट की ओर मिलना चाहिए, नुकीला वाला पार्ट स्टार्टिंग में आना चाहिए। तो देखो गोला वाला पार्ट, नुकीला वाला पार्ट तो मुझे यहाँ दिखता है, और जो स्टार्टिंग में पॉइंट दिखता है वो चार गोले मुझे यहाँ पर दिखते हैं, ठीक है। And that's why your right answer will be became option number B. इतनी चीज़ें सभी को क्लियर हैं, ठीक है। चलिए आगे की बातें करते हैं, क्वेश्चन नंबर छः पर चलते हैं गाइस, ठीक है। क्वेश्चन नंबर छः देखिए ध्यान से क्या दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर छः की अगर हम बात करते हैं गाइस, ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन है, ठीक है। और एग्जाम में बिल्कुल श्योर आपको ये टाइप मिलने वाला है एग्जाम में, ठीक है। अपकमिंग एग्जाम के लिए भी आप तैयार हो कि आप एक ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन फेस करने जा रहे हो वहाँ पर, ठीक है। ध्यान से समझिए क्या लिखा हुआ है। कुसुम रवि की पत्नी है गाइस, ठीक है। Kusum is the wife of Ravi. अगर हम यहाँ पर बात करते हैं गाइस कुसुम, कुसुम पर हम ट्रायंगल बना, सर्कल बनाएंगे, क्यों? Just because she is a female, ठीक है। Kusum is the wife of Ravi, ठीक है। Kusum is the wife of Ravi. उसके बाद देखिए क्या लिखा हुआ है, Govind and Prabhu are brothers. ना तो मुझे गोविंद कहीं दिखता है, ना तो कहीं प्रभु दिखता है, ठीक है। अब इसकी बातें हम बाद में करते हैं। आगे देखो, Govind is the brother of Ravi. Govind क्या रवि का भाई है गाइस। अगर गोविंद रवि का भाई है, हम गोविंद को यहाँ बना के ट्रायंगल बनाएंगे, ठीक है। एंड ऊपर मुझे दिख रहा था कि Govind and Prabhu are brothers, यानी प्रभु भी क्या है, गोविंद का भाई है, ठीक है। प्रभु भी क्या है, गोविंद का भाई है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन में क्या पूछा हुआ इधर ध्यान देखते हैं। How Prabhu is related to Kusum. Prabhu का कुसुम से क्या रिलेशन होगा गाइस। प्रभु का पूछा है कुसुम से क्या रिलेशन होगा। जहां पर भी का लिखा होता है, का का मतलब आप समझोगे क्या, ठीक है। इसका मतलब क्या होता है, प्रभु क्या लगेगा कुसुम का। तो हमें दिख रहा है गाइस ये जो प्रभु होगा ये कुसुम का क्या लगेगा, जो हस्बैंड का भाई होता है वो क्या लगता है, ब्रदर इन लॉ, ठीक है। Brother in law, that will be your right answer, ठीक है। Option number C that will be your right answer. चलिए आगे क्वेश्चन की बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की मूव करते हैं। Question number seven, question number seven guys direction distance, ठीक है। बार बार रिपीट होने वाला टाइप्स हैं आपके एग्जाम में। क्वेश्चन नंबर सेवन की अगर मैं बात करता हूँ गाइस डायरेक्शन एंड डिस्टेंस की, तो जरा ध्यान दें क्या लिखा हुआ है। राहुल एक बिंदु से चलता है सीधा वाई, वाई पर जाता है, ठीक है। Rahul travel from a point and straight goes to point and Straight goes to point Y at a distance of 90 metre, 90 metre के डिस्टेंस पे जाता है और वो दाएँ मुड़ता है। कुछ साथियों को ये परेशानी आएगी कि यहाँ पर सर डायरेक्शन नहीं दिया हुआ है, कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को सॉल्व, ठीक है। तो गाइज कभी भी अगर आपको क्वेश्चन के स्टार्टिंग में डायरेक्शन नहीं दिया हुआ है, इसका इकलौता मतलब ये होता है कि लास्ट में आपसे केवल और केवल डिस्टेंस पूछेगा। जरा ध्यान से देखो, you are seeing that in the last जो आपसे पूछा हुआ है वो क्या पूछा हुआ है, how far he is far from the starting point, ठीक है। तो डायरेक्शन आप जो आपको फेवरेट डायरेक्शन लगती है गाइज आप वो मान सकते हो, ठीक है। हालांकि अगर हम ईस्ट मानेंगे गाइज तो चीज़ें हमें सॉल्व करना बहुत आसान पड़ेगा, ठीक है। बाकी आप किसी भी डायरेक्शन को मान करके गाइज सॉल्व कर सकते हो इस तरह के क्वेश्चन में। अगर आपसे वहां पे क्या पूछा लास्ट में, डिस्टेंस पूछा ना कि डायरेक्शन, ठीक है। ध्यान समझिए क्या लिखा है। राहुल एक बिंदु से चलता है सीधा वाई पे जाता है, ठीक है। मैंने कहा राहुल यहाँ से चल रहा है गाइस, कहाँ पे जा रहा है, वाई पर जाता है। मैंने मान लिया ये वाई पॉइंट हो गया, ठीक है। जिसकी दूरी कितनी है, 90 मीटर है, हमने मान लिया ये 90 मीटर है, ठीक है। आगे देखो ध्यान से क्या लिखा हुआ है। और दाएं मुड़ता है, वहां से वो क्या मुड़ता है, राइट मुड़ता है, 40 मीटर जाता है। गाइस राइट का जो मतलब होता है ना वो होता है क्लॉकवाइज, और अगर मैं यहाँ की बातें करता हूँ राइट जाता है क्लॉकवाइज, यानी कि राइट की ओर चला गया, 40 मीटर चला गया, ठीक है, 40 मीटर। आगे ध्यान से देखो क्या लिखा हुआ है। फिर वो राइट मुड़ता है कितना जाता है, 70 मीटर। प्यारे दोस्तों अगर वो राइट मुड़ करके 70 मीटर जाता है, आपको सर 90 मीटर तो मैं यहाँ तक चला आया, अब अगर मैं राइट जाऊँगा तो क्लॉकवाइज जाऊँगा 70 मीटर जाऊँगा, ठीक है। मैंने कहा ये प्यारे दोस्त 70 मीटर यहाँ तक हो गया, ठीक है। चलिए आगे देखिए क्या लिखा हुआ है। अंत में वह दाएं मुड़ता है और 40 मीटर जाता है, फिर से वो राइट मुड़ गया, ठीक है, बार बार घूम रहा है ये, देखते हैं ध्यान से। फिर से वो राइट मुड़ गया, फिर से क्लॉकवाइज जाएगा, 40 मीटर चला जाएगा, ठीक है। 40 मीटर जाने का मतलब है जिस पॉइंट से वो स्टार्टिंग किया था उसी पॉइंट पे कहीं ये लाई करेगा, ठीक है। क्या पूछा है, वह प्रारंभिक स्थान से कितनी दूरी पर है। गाइस अगर मैं इसके डिस्टेंस की बात करता हूँ, जरा बताइए स्टार्टिंग पॉइंट से कितना दूरी पर है, तो आपको सर ये वाला पॉइंट जो होगा यही डिस्टेंस आएगा, ठीक है। तो 90 में से गाइस यहाँ पे देखो 70 चला गया था, आप यहाँ से भी 90 माइनस 70 कर दोगे, right answer will become 90 minus 70 करेंगे कितना आ जाएगा 20 metre, that will be right answer, option number C. Clear है सभी साथियों को। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 8। क्वेश्चन नंबर 8 सभी साथी ध्यान दें क्या लिखा हुआ है। क्वेश्चन नंबर 8 की अगर मैं बात करता हूँ, क्वेश्चन नंबर 8 जो आपको लिखा हुआ है एम्बेडेड फिगर का ये क्वेश्चन है। कौन सा है, एम्बेडेड फिगर का ये क्वेश्चन है गाइस। अगर मैं यहाँ की बातें करता हूँ गाइस, क्या लिखा है, दी गई आकृति में उस आकृति का चयन करें जो प्रश्न आकृति में ही निहित है, ठीक है। यानी कि guys you need to find ये जो ऑप्शन बना हुआ है, ठीक है, ये जो फिगर आपके सामने बना हुआ है गाइस, इसमें देखना है कि इस फिगर का क्या कोई पार्ट आपको नीचे ऑप्शन में दिया हुआ है गाइस, ठीक है। तो प्योर ऑप्शन एलिमिनेटिंग क्वेश्चन होता है गाइस ये, ठीक है। अगर मैं यहाँ की बातें करता हूँ पहले दोस्तों जरा ध्यान से समझना सभी लोग, ये जो पार्ट दिया गया जरा ध्यान देखो, पहला वाला ऑप्शन देखो, पहला वाला ऑप्शन में आपको ये लाइन दिखती है, ये सारी लाइन दिखती है आपको, बिल्कुल सर मुझे यहाँ तक का जो पार्ट है देखो ये बहुत अच्छे से मुझे दिखता है यहाँ तक, ठीक है। आपको सर इतना पार्ट तो मुझे दिख रहा है जो कि ऑलरेडी यहाँ पे फ्रेम है, ठीक है, यहाँ पे ऑलरेडी बना हुआ है। उसके बाद देखो ध्यान से ये लाइन यहाँ पर गई, उसके बाद ये लाइन क्रॉस चली है, ठीक है। तो आपने कहा बिल्कुल सर ये पार्ट मुझे पूरा का पूरा इसमें इंक्लूडिंग दिखता है, ठीक है। तो इट मीन्स गाइस जो आपका राइट आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर ए होगा, just because we are seeing that option number A is embedded on the figure, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन की, क्वेश्चन नंबर 9। क्वेश्चन नंबर 9 सभी साथी ध्यान दें क्या लिखा हुआ है।
क्वेश्चन नंबर नाइन की बात करते हैं मैथमेटिकल ऑपरेशन का क्वेश्चन है। एग्जाम में बिल्कुल आपको श्योर ये टाइप मिलने जा रहा है गाइस, ठीक है। बार बार आपके कंटिन्यू एग्जाम्स में ये टाइप आ रहा है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन की बातें करते हैं, जरा ध्यान से देखिए क्या लिखा हुआ है। अगर मैं यहाँ के टाइप की बात करता हूँ गाइस, जो भी आपको सिंबल्स चेंज दिख रहे हैं उसे आप चेंज कर दोगे। फॉर एग्जाम्पल हमें क्या दिख रहा है, एट प्लस फोर, प्लस की जगह पे क्या दिया गया, multiply, we are putting on that, ठीक है। मल्टीप्लाई की जगह क्या लिखा हुआ है, माइनस दिया हुआ है, माइनस पुट करते हैं। माइनस की जगह पे क्या दिया हुआ है गाइस, माइनस की जगह पे देखिए ध्यान से, माइनस की जगह पर यहाँ पे क्या दिया हुआ, माइनस की जगह पे हमें दिख रहा है डिवाइड दिया हुआ है गाइस, ठीक है। और डिवाइड की जगह पे क्या दिया हुआ प्यारे दोस्तों, हमें दिख रहा है डिवाइड का जो मतलब है वो क्या है, प्लस। डिवाइड का जो मतलब है वो प्लस है, प्लस हमने पुट कर दिया, प्लस वन आ गया, ठीक है। आगे हम सॉल्व करते हैं, एट फोर जा thirty two minus three plus one, ठीक है। माइनस थ्री प्लस वन कितना होता है, माइनस टू होता है, थर्टी टू माइनस टू करेंगे कितना आएगा, ये right answer will be become option number D thirty. चलिए आगे की बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की। क्वेश्चन नंबर टेन देखिए सभी साथी ध्यान से क्या लिखा हुआ है। क्वेश्चन नंबर टेन की बातें करते हैं मिसिंग टर्म का क्वेश्चन है, ठीक है। मिसिंग टर्म में देखिए ध्यान से यहाँ पे क्या बन रहा है, कई सारे पैटर्न आपको बनते हुए दिख रहे हैं गाइस। हमेशा और हमेशा जब भी आपको ये क्वेश्चन देखने को मिलेगा, क्या होता है गाइस, यहाँ पर ये जो नंबर लिखा था, ठीक है, यहाँ पर ये जो नंबर लिखा होता है that will be the outcome of remaining numbers, ठीक है। यहाँ पे एट लिखा हुआ है, यहाँ पे तीन लिखा हुआ है। आप इस एट और थ्री से कुछ ऐसा मैथमेटिकल ऑपरेशन करके बताइए, यानी कि प्लस माइनस बॉडमास से कोई भी रूल लगा करके आप सॉल्व करके बताइए कैसे ट्वेंटी फाइव आएगा, ठीक है। तो आपको होगा गाइस कि अगर मैं एट क्रॉस थ्री करता हूँ तो that will be twenty four, ठीक है, that will be twenty four. और अगर मैं यहाँ पे एक नंबर प्लस में ऐड करता हूँ वन, ठीक है, तो कितना आएगा ट्वेंटी फाइव। सेम अगर इसी पैटर्न को मैं आगे देखता हूँ थ्री क्रॉस फोर कितना आता है आपको, सर थ्री क्रॉस फोर कितना आएगा, ट्वेल्व आएगा, ट्वेल्व प्लस वन कितना आता है, थर्टीन आता है, ठीक है। तो बिल्कुल सेम यही सीरीज को इंप्लीमेंट किया हुआ है यहाँ पर। तो आगे का जो आपका नंबर बनेगा यहाँ पे वो क्या बनेगा, एट क्रॉस सेवन करोगे तो सर आपको फिफ्टी सिक्स आएगा, और फिफ्टी सिक्स प्लस वन कितना आएगा, fifty seven, that will be right answer option number B. Clear है सभी साथियों को। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इलेवन की। क्वेश्चन नंबर इलेवन देखिए गाइस ध्यान से क्या दिया हुआ है, आपका एनालॉगी का क्वेश्चन है, ठीक है। अगर मैं आपकी बात करता हूँ गाइस, पूरे रागा के पोर्शन में आपको एक क्वेश्चन जरूर ऐसा मिलेगा जहां पे आपको पर्टिकुलर जीएस वाला जो क्वेश्चन होता है वो ऑलरेडी कहां पे उठा कर रख देगा, रीजनिंग वाले सेक्शन की ओर उठा करके रख देगा, ठीक है। चलिए आगे की बातें करते हैं। क्वेश्चन नंबर देखिए ध्यान से क्या लिखा हुआ है, ग्यारह नंबर। क्वेश्चन नंबर ग्यारह की अगर मैं बात करता हूँ गाइस, आपको दिखा है यूएसए का क्या लिखा, कांग्रेस लिखा हुआ। अगर मैं कांग्रेस की बात करता हूँ गाइस, तो Congress is the parliament of USA, ठीक है। और अगर मैं ईरान की पार्लियामेंट की बात करता हूँ गाइस, तो ये आपका जीएस और जनरल अवेयरनेस का क्वेश्चन हो गया, जहां पे आपको पता होना चाहिए कि मजलिस जो होती है गाइस, ठीक है, मजलिस और शूरा जो आपकी कैपिटल वो पार्लियामेंट होती है वो कहाँ की पार्लियामेंट होती है, ईरान की। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखिए ध्यान से यहाँ पे, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की अगर मैं बात करता हूँ गाइस, क्लासिफिकेशन का क्वेश्चन दिख रहा है। क्लासिफिकेशन का जो टाइप होता है बहुत बहुत इंपॉर्टेंट टाइप होता है, ठीक है। एग्जाम में बिल्कुल आपको श्योर यहाँ पे एक टाइप का क्वेश्चन देखने को मिलेगा। देखिए ध्यान से यहाँ पे हो क्या रहा है गाइस, अगर मैं यहाँ के पार्ट की बात करता हूँ गाइस, देखो ध्यान से ये जो क्वेश्चन होता, होता है वो लेटर्स के नंबर आपको लिखने होते हैं। फॉर एग्जांपल अगर मैं सी की बात करता हूँ गाइस, सी का नंबर कितना होता है, थ्री होता है, ई का नंबर फाइव होता है, आपको दो का गैप दिखता है गाइस। आगे देखिए ध्यान से, यू का नंबर ट्वेंटी वन होता है, एक्स का कितना होता है, ट्वेंटी फोर होता है, हमें तीन का गैप दिखता है, यानी कि इन दोनों में से एक ऑप्शन तो गलत है।
स्टार्टिंग वाले में दो का गैप, लास्ट बी वाले में तीन का गैप। आगे देखते हैं, ओ का नंबर गाइस पंद्रह होता है, आर का नंबर कितना होता है अठारह होता है। हमें दिख रहा है यहाँ भी तीन का गैप है, यहाँ भी तीन का गैप है, इसका मतलब जो गलत नंबर है गाइज वो ऑप्शन नंबर ए है। और हमें पता है कि यहाँ पर जो गाइज रॉन्ग नंबर होता है वही आपका राइट आंसर आता है, ठीक है। जस्ट बिकॉज तीन ऑप्शन बिल्कुल सेम वे में आपके लाई करते हैं, एक ऑप्शन क्या होता है आपका बिल्कुल डिफरेंट वे में होता है, ठीक है गाइज। चलिए आज के लिए हमारा इतना ही साथ रहेगा गाइज क्वेश्चन नंबर बारह तक, ठीक है। बाकी आपके आपके के मॉडल पेपर के लिए रवि सर आ रहे हैं जो आपके जीके का पोर्शन लेकर के आएंगे। तब तक के लिए सभी साथियों को जय हिंद, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।
जय हिंद प्यारे बच्चों, स्वागत है आपका Major Kalshi परिवार में। प्यारे बच्चों, जैसा कि आपको पता है कि मॉडल पेपर का जो जीके का पार्ट आता है, जीके का क्वेश्चन लगभग 10 क्वेश्चन बच्चों हमने आपके सामने मैं ये लाया हूँ। 10 क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। तो आइए बिल्कुल शुरुआत करते हैं और बेहतरीन क्वेश्चनों का बच्चों इसमें कलेक्शन है, तो शुरुआत करिए और अंतिम तक इसको पूरा आप देखिए ध्यान से। और जो व्याख्या मेरे द्वारा बच्चों बताई जाएगी ना, थोड़ा उसे भी आप ध्यान से ध्यान दीजिएगा ना। तो जो क्वेश्चन का आंसर होगा उसको देखेंगे, साथ ही साथ हम आपको उससे संबंधित जुड़ा हुआ व्याख्या भी बताएंगे ना, तो एक्सप्लेनेशन उसका ध्यान रखिएगा। ठीक, चलें बच्चों, देखो पहला जो क्वेश्चन है आपके सामने, देखो ये है आपका ओणम फेस्टिवल से रिलेटेड है। और ओणम फेस्टिवल के बारे में पूछा जा रहा है आपसे प्रश्न कि Onam festival is related to sorry is celebrated in which state. तो बच्चे यहाँ पे देखो क्या है कि ओणम जो त्यौहार है वो किस राज्य में आप उसको मनाते हैं, किस स्टेट में आप उसको सेलिब्रेट करते हैं, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो देखो बच्चों चार ऑप्शन दिए हैं आपके, तो चार ऑप्शन में जो हम ओणम फेस्टिवल की जब हम लोग बात करते हैं तो ओणम फेस्टिवल हमारा आ, बहुत ही फेमस फेस्टिवल है बच्चों। जब ये सेलिब्रेट होता है जिस स्टेट में भी, वहाँ पे बोट रेस भी आयोजित किया जाता है। मे बी शायद आप इसको ज़रूर पहचान गए होंगे कि इसमें सही ऑप्शन कौन सा होगा। तो देखो केरला ऑप्शन आपका will be correct answer. Clear है ना। तो जब ये सेलिब्रेट हम लोग करते हैं तो उस समय केरला में बच्चे ये हम बोट रेस भी मनाते हैं ना, तो बहुत ही फेमस। और बोट रेस भी अगर आपसे पूछा जाए, नौका दौड़, हिंदी में तो इसको हम लोग बोलते हैं नौका दौड़ बच्चे, बट यह है कि ध्यान रखिएगा बोट रेस भी लिख सकता है ना हिंदी वाले बच्चे। तो यहाँ ओणम फेस्टिवल जब हम लोग सेलिब्रेट करते हैं तो उसी टाइम बच्चों बोट रेस भी मनाते हैं। और आपको पता है कि वहाँ दो फेमस लेक हैं, एक तो वेम्बनाद है बच्चे और एक कौन है, एक है आपकी वेम्बनाद और एक है आपकी यहाँ पे बेसिकली वेम्बनाद वाली तो बहुत ज़्यादा फेमस है, और अष्टमुदी, एक अष्टमुदी जो कि काफ़ी फेमस झीलें हैं बच्चे। ये झील है, ये क्या है, लेक है। तो ध्यान दीजिएगा ये दोनों ही बहुत फेमस लेक हैं कि जो कि आपके केरला में ही है, ठीक। तो इनको भी ध्यान रखिएगा। और बोट रेस बच्चे हम करते हैं और ये बोट रेस इसी फेस्टिवल में जाके सेलिब्रेट करते हैं। क्लियर है एकदम। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन। हाँ देखो एक दो फेस्टिवल हाँ और ध्यान रखना, जैसे तुम लोग यहाँ पे भाई ये चीज़ ध्यान रखना आ, कि एक तो मोहिनीअट्टम आपका जो मोहिनीअट्टम है, मोहिनीअट्टम जो आपका डांस होता है वो बेसिकली कहाँ पे होता है, ये फेमस आपका केरला में ही ज़्यादा फेमस है। मोहिनीअट्टम हो गया और ये आपकी जो आ, ये मोहिनीअट्टम तो बहुत अच्छे से ध्यान रखना और बाकी कथकली, तो कथकली भी आप यहाँ पे ध्यान रखना, वो भी काफ़ी फेमस है कथकली, वो भी आपका यहाँ पे फेमस है। तो दोनों फेस्टिवल आपके केरला में काफ़ी फेमस हैं, वो सॉरी डांस हैं आपके दोनों, ये दोनों आपके डांस हैं, तो इसे प्लीज़ आप ध्यान रखें, ठीक है। तमिलनाडु की बात करें तो बच्चों यहाँ पे एक डांस है और वो बड़ा फेमस डांस है, उसको आप जानते हैं तमिलनाडु में, और भरतनाट्यम। तो यहाँ वाला कौन सा है, भरतनाट्यम। तो भरतनाट्यम ये काफ़ी फेमस है बच्चे, इसको याद रखना। आगे हम देखें एक पोंगल, जैसे मैंने यहाँ पे अभी एक फेस्टिवल की हम लोग फेस्टिवल में क्वेश्चन में पूछा गया था, ऐसे ही तमिलनाडु में एक फेस्टिवल होता है और वो है पोंगल, उसका नाम है पोंगल। तो पोंगल फेस्टिवल जो है बच्चे ये भी काफ़ी फेमस है और ये फेस्टिवल आपका फेमस कहाँ पे है, तमिलनाडु में। कर्नाटका में एक डांस होता है यक्षगान, उसका नाम है, क्या नाम है कर्नाटका का, तो ये एक डांस होता है और यक्षगान उसका नाम है यक्षगान, तो इसे भी आप ध्यान रखें। नृत्य, ये डांस है, नृत्य है, नृत्य, तो ये आपका नृत्य है, डांस है। और इधर हम आंध्र प्रदेश की बात करें तो आंध्र प्रदेश में एक है आपका कुचिपुड़ी, कुचिपुड़ी। और कुचिपुड़ी बच्चे ये तो आपके लिए इतना फेमस है कि आप पूछो मत कि कुचिपुड़ी आपसे काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है कि कुचिपुड़ी जो डांस है ये किस राज्य में फेमस है। तो यहाँ पे देखो साथ ही साथ हमने आपको पूरा एक्सप्लेनेशन किया है, तो प्लीज़ आप इसे ध्यान रखिएगा, ठीक ना। ओणम फेस्टिवल तो हमने देखा ही भाई केरला में होता है, और केरला में हमने देखा तो वहाँ पर हमने देखा बोट रेस भी मनाते हैं, और दो फेमस वहाँ पर हमने आपको लिख दिखाया। एक तो बच्चे आपको वेम्बनाड ध्यान रखना है, एक आपको अष्टमुदी ध्यान रखना है। साथ ही साथ मैंने आपको यहाँ पे केरल से रिलेटेड आपको दो डांस बताए हैं, एक मोहिनीअट्टम और एक कथकली, तो इसे भी ध्यान रखना। तमिलनाडु पोंगल और यहाँ पे तमिलनाडु में एक भरतनाट्यम डांस भी है बच्चे, उसे भी ध्यान रखना। कर्नाटका की बात करें तो कर्नाटका में यक्षगान बहुत फेमस है, और आंध्र प्रदेश की बात करें तो वहाँ पे कुचिपुड़ी। ओके, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन हम आपको दिखाते हैं, तो प्लीज़ इसे आप ध्यान रखिएगा। देखिए सेकंड जो क्वेश्चन है वो है आपका which brought polo game, polo game in India. तो बच्चे पोलो गेम भारत में किसके द्वारा जो है लाया गया है ये पूछा जा रहा है। तो यहाँ पे सही ऑप्शन जो होगा आपका तुर्की, करेक्ट आंसर होगा। आपको पता है कि पोलो खेल जो है बच्चे वो हमारे देश में जब चौगान खेल रहा था कुतुबुद्दीन ऐबक तो उसकी डेथ हो गई थी। चौगान एज अ पोलो, वो पोलो ही खेल था। तो यहाँ पे क्या था कि अगर आपसे मान लो किसी राज्य की बात करें कि पोलो खेल स्टार्टेड बाय विच स्टेट, तो आप मणिपुर स्टेट का नाम ले सकते हैं। अगर सपोज करो इंडिया में किसी स्टेट का नाम लिया जा रहा है कि पोलो खेल कहाँ पे स्टार्ट हुआ, किस राज्य में, तो राज्य भी ध्यान रखना, कहा जाता है कि मणिपुर से पोलो खेल की शुरुआत हुई है।
तो यहाँ पे जो प्रश्न पूछा गया है उसके अकॉर्डिंग तुर्की will be correct answer. चलो बच्चे नेक्स्ट क्वेश्चन दिखाते हैं आपको हम। और नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चे हमारे जो Model Paper में ये है आपके, देखो किस प्रकार को, किस पुरस्कार को एशिया का नोबेल पुरस्कार कहा जाता है। तो which award is called the Nobel award of Asia. देखो हम आ, नोबेल अवार्ड ऑफ एशिया कौन सा अवार्ड यहाँ पे है जिसको हम क्या बोलते हैं, एशिया का नोबेल पुरस्कार बोलते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट बच्चे, कई बार क्वेश्चन ऐसे पूछे गए हैं, तो ध्यान दीजिएगा। रमन मैग्सेसे पुरस्कार, ये रमन मैग्सेसे अवार्ड आपका ये करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा, ठीक है। तो देखो बच्चे ये तो अवार्ड हो गया, ये अवार्ड आज जो है मनीला से दिया जाता है। Manila, Manila is a capital of Philippines. किसकी कैपिटल है मनीला? फिलीपींस की राजधानी है। ओके, तो फिलीपींस में ही बच्चे देखो, बल्कि फिलीपींस में आप जानते हैं कि ये तो एशिया का नोबेल पुरस्कार हो गया, लेकिन फिलीपींस में आपको पता है कि फिलीपींस में हमारा इंटरनेशनल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट भी है, मतलब अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान संस्थान। ये कहाँ पे है भारत, ये विश्व वाला जो बना हुआ है वो मनीला में ही है। और मनीला किसकी राजधानी है? फिलीपींस की राजधानी है, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो देखो इसका जो एशिया का नोबेल पुरस्कार था बच्चे, रमन मैग्सेसे पुरस्कार। और आपको एक बात यहाँ पे और भी ध्यान रखनी पड़ेगी कि भारत में ये पुरस्कार पाने वाले पहले व्यक्ति जो थे उनका नाम था विनोबा भावे। उनका क्या नाम था बच्चे? विनोबा भावे। तो विनोबा भावे, विनोबा भावे ये जब अवार्ड पाए थे ना बच्चे, आपको पता है कि इन्होंने एक मूवमेंट चलाया था और मूवमेंट चलाया था भूदान मूवमेंट। कौन सा मूवमेंट? भूदान आंदोलन। तो भूदान आंदोलन इन्होंने चलाया था, भूदान। तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा ये मूवमेंट से जुड़े हुए व्यक्ति यही हैं, ठीक है ना। तो भूदान मूवमेंट, ठीक है। तो यहाँ पे भू-, भूदान मूवमेंट। चलो तो इस बात को भी ध्यान रखिएगा, विनोबा भावे, यहाँ पे ऐसे लिख लीजिए विनोबा भावे। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों हम आपको दिखाते हैं, तो बिल्कुल क्लियर होगा आपको। तीसरा क्वेश्चन भी आंसर इसका, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका, रमन मैग्सेसे अवार्ड। और बात करें अगर बच्चे इसमें और भी पुरस्कारों की ना, तो इसको भी हम आपको बता दें। अगर जैसे देखो मेजर ध्यानचंद्र खेल रत्न पुरस्कार जो लिखा हुआ है, पहले तो राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार हम इसको जान रहे थे, उन्नीस सौ इक्यानवे, अ, से ये पुरस्कार शुरू हुआ है। और ये पुरस्कार बच्चे देखा जाए तो इसमें आज 25 लाख रुपीज हम देते हैं। कितना? 25 लाख रुपया हम देते हैं बच्चे इस पुरस्कार में। और जब पहली बार ये पुरस्कार मिला था उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे का, तो उस समय मिला था भारत के शतरंज के बादशाह विश्वनाथन आनंद को मिला था। क्लियर है एकदम बात? ये इस पुरस्कार की मैंने बात कर दी। बुकर पुरस्कार की बात करें तो बुकर पुरस्कार क्या है बच्चे, ये जो किताबें वगैरह होती है ना लिटरेचर में, लिटरेचर में ये अवार्ड दिए जाते हैं ना, लिटरेचर का एक बड़ा अवार्ड आता है बुकर अवार्ड। आगे पुलित्जर अवार्ड की बात करें तो पुलित्जर अवार्ड बच्चे जो है देखो एक होता है पुलित्जर, एक होता है प्रित्जकर, ठीक है ना, एक क्या होता है प्रित्जकर। तो देखो दो अवार्ड है यहाँ पे, प्रित्जकर, एक आपका प्रित्जकर, ठीक है ना। तो देखो एक आपका प्रित्जकर होता है, प्रित्जकर, और एक आपका यहाँ पे होता है प्रित्जकर। तो देखो एक प्रित्जकर होता है और एक तुम्हारा पुलित्जर होता है। जब पुलित्जर की बात करें तो इसको हम देते हैं पत्रकारिता में, यानी कि जर्नलिज्म में, जर्नलिज्म में। तो यहाँ पे जर्नलिज्म जो है आपका बेसिकली इसमें जा कर के हम देते हैं ये अवार्ड, यानी कि पत्रकारिता में, पत्रकारिता। तो पत्रकारिता का ये एक बड़ा अवार्ड होता है बच्चे। और जब ये दुनिया में किसी को अवार्ड ये दिया जाता है ना, तो समझ लो माना जाता है कि निष्पक्ष पत्रकार, अच्छा पत्रकार होगा। तो ये तो वाला तो हो गया भाई जर्नलिस्ट से, पत्रकार से। एक जो प्रित्जर, देखो नाम मिलता जुलता है ना, पुलित्जर और प्रित्जकर, तो नाम जैसे मिलता जुलता तुम्हें दिख रहा है, तो कंफ्यूज मत होना। यहाँ पे ये अवार्ड दिया जाता है बच्चे आर्किटेक्चर में, आर्किटेक्चर में। आर्किटेक्चर की हम बात करें तो आर्किटेक्चर मीन्स बच्चे वास्तुकला। वास्तुकला का मतलब कि जैसे घर वगैरह ये सब नहीं, कोई निर्माण वगैरह ऐसे होते हैं, तो उनसे रिलेटेड आपका ये वाला अवार्ड है। तो ये इससे अवार्ड हो गया रिलेटेड, और ये वाला आपका इससे हो गया, और बाकी हमने आपको ही बता ही दिया। चले बच्चे नेक्स्ट क्वेश्चन हम आपको दिखाते हैं। और यहाँ पे देखो ये चौथा नंबर का जो क्वेश्चन है उसमें एक किताब के बारे में, हु रोट मुद्रा राक्षस, मुद्रा राक्षस आ, कौन लिखा है ये पूछा जा रहा है। तो बच्चों देखो मुद्रा राक्षस एक बहुत फेमस किताब थी और इसने विशाख दत्त ने लिखा था ना, इन्होंने लिखा था विशाख दत्त, ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। ओके, तो चलो ये option D option will be correct हो जाएगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों हम लोग देख लेते हैं। तो देखो नेक्स्ट क्वेश्चन जो है यहाँ पे, अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी का मुख्यालय कहाँ है? तो प्लीज इसे आप देखें। तो देखो ये जो हमारा ना इंटरनेशनल, यहाँ पे इंटरनेशनल हमारा ये बेसिकली हो जाता है आपका, तो हम बात करें यहाँ पे देखो इसका हेडक्वार्टर पूछा गया है, इसको हम शॉर्ट फॉर्म में तो आई ए ई बोलते हैं, लेकिन international atomic agency energy agency. तो देखो यहाँ पे क्या है ना कि इसका हेडक्वार्टर पूछा जा रहा है। हेडक्वार्टर की बात करें तो हम सबसे पहले आपको हेडक्वार्टर ही बता दें। देखो वियना में है, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? वियना में। तो वियना तो यहाँ ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। ध्यान दें अगर आप तो ये जो हमारा आई ए ई है, जैसा कि देखो नाम से ही पता चल रहा है, एटॉमिक किससे संबंधित है? एटॉमिक एनर्जी, इससे संबंधित है। तो ये बना था आपके यहाँ जब इसका फॉर्म्ड हुआ था, जब ये फॉर्म्ड हुआ था बच्चे, तो उस समय बात है 1957 की, तो 1957 में ये आपका फॉर्म्ड हुआ था और आज वियना में इसका हेडक्वार्टर है। तो वियना के बारे में अगर हम बात करें बच्चे तो ये कैपिटल है किसी की, और किसकी कैपिटल है? ऑस्ट्रिया की। किसकी कैपिटल है भाई? ऑस्ट्रिया की। ऑस्ट्रिया की ये राजधानी है। क्लियर है एकदम बात। और ऑस्ट्रिया देश कहाँ पे है? यूरोप कॉन्टिनेंट में है ना, यूरोप महाद्वीप में। और तुम्हें एक बात और बताए ना, तो वियना जो है किस नदी के किनारे है? तो ये जो है डेन्यूब नदी के किनारे है। कौन सी नदी?
डेन्यूब नदी के किनारे है। तो कई बार एग्जामों में बच्चे ये सब बातें आपसे पूछ ली जाती हैं, तो थोड़ा इसे भी ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम आपको दिखाते हैं। ये देखो सिक्स नंबर का question, who appointed the administrator of union territories. कहा जा रहा है कि जो यूनियन टेरिटरीज होते हैं उनके जो मालिक होते हैं, प्रशासक होते हैं, उनको कौन नियुक्त करता है, यही देखो पूछा जा रहा है। तो बच्चे ऐसे प्रश्नों को बहुत ही ध्यान से करिए। हालांकि जब ऐसे प्रश्न पूछा जाए ना तो बिल्कुल आप भूले भटके भी अगर नहीं भी आ रहा है तो भी आप इन्हीं की, चाहे आपसे गवर्नर की पूछे कि भाई यहाँ तो यूटीज की बात कर रहा है, यूनियन टेरिटरीज की, तो यूनियन टेरिटरीज की बात करें या फिर स्टेट की बात करें, स्टेट का मालिक होता है गवर्नर। कौन होता है? गवर्नर, मतलब राज्यपाल। और यूनियन टेरिटरीज का जो मालिक होता है बच्चे, जैसे हम उसको बोलते हैं कहीं डिप्टी गवर्नर, कहीं उसको बोलते हैं हम लोग ये बोलते हैं एडमिनिस्ट्रेटर, ये बोलते हैं, ठीक। तो इन दोनों के जो मालिक होते हैं उनकी नियुक्ति कौन करता है? उनकी नियुक्ति करता है बच्चे प्रेसिडेंट। कौन करता है? प्रेसिडेंट। तो इनके मालिकों की नियुक्ति की जाती है प्रेसिडेंट के द्वारा। तो यहाँ पे ऑप्शन आपका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम आपको दिखाते हैं। आ, बाकी प्रधानमंत्री की भी नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति करता है, इस बात को भी ध्यान रखिएगा, ठीक। चलें नेक्स्ट क्वेश्चन हम आपको दिखाएं बच्चे। देखो सेवंथ नंबर में, और इसमें पूछा गया है पार्लियामेंट का नाम। तो पार्लियामेंट ऑफ अफगानिस्तान कॉल्ड। देखो अफगानिस्तान की जो पार्लियामेंट है हम उसको क्या कहते हैं? तो भाई पार्लियामेंट जो अफगानिस्तान की है उसको हम सोरा बोलते हैं। क्या बोलते हैं? शोरा। तो ये ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा आपका। बाकी यहाँ पे देखो और भी जो लिखा हुआ है उसकी भी बात मैं तुम्हें बता दूं। देखो जो मजलिस लिखा है तुम्हारा, ये मजलिस तुम्हारा ये पार्लियामेंट दो लोगों की है। एक तो पार्लियामेंट ईरान की, मतलब इसी नाम से, इसी नाम से, ठीक है ना, तो इसी नाम से ईरान की जो पार्लियामेंट का नाम है वो मजलिस बुलाते हैं हम लोग, ठीक है। ऐसे ही बच्चे हम जो मालदीव है, मालदीव, मालदीव के भी पार्लियामेंट का हम लोग उसको भी मजलिस ही बुलाते हैं। मालदीव, मालदीव जिसकी राजधानी माले है और इसकी राजधानी क्या है? तेहरान, ठीक है। तो इसकी पार्लियामेंट का भी नाम मजलिस है और यहाँ पे जो आपका मालदीव है उसकी भी पार्लियामेंट का नाम मजलिस है। हम ड्यूमा की बात करेंगे बच्चे तो ड्यूमा, तो देखो ड्यूमा जो है ये बेसिकली हमारी, अब देखो एक जापान और एक रूस। अब यहाँ पे जैसे हम देखें तो बेसिकली रसिया की देखें तो रसिया की जो यहाँ पे वो हमारा यही हो जाता है बेसिकली, ठीक है ना। तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा ये हम इससे कोरिलेट कर देंगे। ऐसे ही बच्चे जा, मतलब जापान, कुछ पार्लियामेंट तो बड़ी फेमस होती हैं, तो उन्हें जैसे रसिया मैंने कहा, जापान की पहले पार्लियामेंट, तो यहाँ पे जो जो नाम दिए गए हैं उनको थोड़ा आप ध्यान रखिएगा। नेसेट बहुत फेमस है, तो नेसेट भी इजराइल की पार्लियामेंट का नाम है। देखो इसमें बहुत ज़्यादा आपको कुछ ही पार्लियामेंट अगर आप याद रखे रहेंगे तो आपका काम ऑलरेडी अगर इससे रिलेटेड प्रश्न आते हैं तो हो जाएंगे। जैसे मजलिस याद रखे रहना, नेसेट याद रखना, नेसेट तो बहुत इंपॉर्टेंट रहती है और इजराइल की होती है, थोड़ा इसे भी ध्यान रखिएगा, ठीक ना। तो यहाँ पे इजराइल जो है उसको हमें ध्यान रखना पड़ेगा, बाकी तो और कोई यहाँ पे खास नहीं है, ट्यूबा वगैरह को अवॉइड भी कर सकते हैं। चले, अफगानिस्तान का सूरा है तो अफगानिस्तान बच्चे चर्चा में है और उसका जरूर याद रखें। पाकिस्तान की बात करें तो नेशनल असेंबली क्या है उसका, नेशनल असेंबली। चलें नेक्स्ट क्वेश्चन हम आपको दिखाते हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन एट नंबर पे ये देखो, लंदन की बात मैं करूं तो लंदन किस नदी के किनारे है, यही पूछा जा रहा है। London is situated on which bank of river, किस नदी के किनारे है। तो लंदन सबसे पहले आपको उत्तर बता देते बच्चे, देखो इसका उत्तर हो जाएगा थेम्स या टेम्स, जो भी उसे आप पढ़ेंगे। ओके, तो बच्चे ये तुम्हारा थेम्स जो है लंदन इसी के किनारे है। बात करें बच्चे, देखो यहाँ पे और भी अगर हम बात करें, जैसे इसकी बात करें सीन नदी, तो सीन नदी के किनारे पेरिस है आपका। कौन है? पेरिस। और यहाँ पे अगर मुस्कावा की बात करें बच्चे, तो आप मुस्कावा अगर देखें तो मुस्कावा के किनारे ही मास्को है। कौन है? मास्को। मास्को किसकी कैपिटल है? आपको पता है कि मास्को किसकी राजधानी है? ये रूस की राजधानी। किसकी राजधानी है? रूस की। और पेरिस किसकी राजधानी है? ये फ्रांस की राजधानी है। और किस नदी के किनारे? सीन नदी के किनारे। डार्लिंग की बात करें तो डार्लिंग बच्चे बहुत ही फेमस नदी है, मरले डार्लिंग, ये दोनों नदियाँ ये ऑस्ट्रेलिया में पाई जाती हैं। ओके, तो ये ऑस्ट्रेलिया में नदी पाई जाती है। चले फिलहाल यहाँ पे हम नेक्स्ट क्वेश्चन आपको जल्दी से दिखा देते बच्चों। आ, और देखो ये नेक्स्ट क्वेश्चन आपके मॉडल पेपर में जो दिया है वो भारत के प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल कौन थे, ये देखो यहाँ पे प्रश्न पूछा गया है कि यहाँ पे who was the first Indian governor general of India. बहुत अच्छे से ध्यान रखना क्योंकि ऐसे प्रश्न को बहुत ही केयरफुली तरीके से बच्चे टच किया जाता है। ध्यान दीजिए कि यहाँ पे देखो क्या बोला गया, फर्स्ट इंडियन गवर्नर जनरल, क्या बोला जा रहा है? Indian governor general. अदरवाइज देखो अगर जैसे क्या हुआ ना कि भारत का पहला जो गवर्नर जनरल था वो था विलियम बेंटिंक। कौन था? विलियम बेंटिंक। यहाँ पे नाम तो नहीं लिखा है लेकिन मैं उसको नाम लिख दे रहा हूँ, विलियम बेंटिंक, ठीक है ना। तो विलियम बेंटिक, तो बेंटिक जो है बच्चे ये आपके देश का मतलब भारत का पहला गवर्नर जनरल था। ओके, तो बात करें बच्चों आज़ादी के बाद, आज़ादी के बाद यानी हम जो 15 अगस्त 1947 को आज़ाद हो गए, उस समय के बाद हमने जो भारत का पहला गवर्नर जनरल बनाया था आज़ादी के बाद, वो हम बनाया था माउंटबेटन को, माउंटबेटन को बनाए थे। उसके बाद माउंटबेटन के बाद हमारे एकमात्र भारतीय गवर्नर जनरल बनाए गए थे सी राजगोपालाचारी। तो ये इंडियन थे, ये क्या थे? इंडियन थे। तो जब बच्चे ऐसा प्रश्न पूछा जाए तो बहुत ही सतर्क करके दीजिएगा, देखो इसमें इंडियन लिखा हुआ है तो इसलिए आपका सही उत्तर ये वाला हो जाएगा, ये वाला। तो ध्यान दीजिएगा अगर आपसे पूछा जाए who was the first governor general of India, तब आपका उत्तर ये हो जाता। अगर बच्चे ये प्रश्न ऐसे पूछा जाता who was the first governor general of India after independence, आफ्टर इंडिपेंडेंस मतलब कि आज़ादी के बाद की बात कर रहा है, तब उत्तर क्या हो जाता? लॉर्ड माउंटबेटन, ये वाला हो जाता माउंटबेटन वाला। क्लियर है एकदम? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चे, और लास्ट क्वेश्चन हमारा रहेगा अब की बार ये। चलो हिमाचल प्रदेश के देखो राज्यपाल पूछा जा रहा है, तो इस समय हिमाचल प्रदेश के राज्यपाल की बात करें बच्चे तो ये है, ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। चलिए ए ऑप्शन, तो यहाँ पे who is the governor of Himachal Pradesh, तो राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर, ये आपका करेक्ट ऑप्शन होगा। तो यहाँ पे आपने देखा दस प्रश्नों को बच्चों, और आई होप कि ये आपके लिए बहुत ही उपयोगी रहेंगे। तो फिर किसी Model Paper में हम लोग ऐसे ही मिलेंगे, और उम्मीद है कि आपका स्कोर बहुत अच्छा गया होगा। तो प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में जाएं और कमेंट बॉक्स में स्कोर अपना ज़रूर बताएं बच्चों। तो चलिए किस, किसी Model Paper में फिर मिलेंगे हम आपसे, तब तक के लिए बच्चे thank you, जय हिंद।